दोस्तो दुनिया में सबी सांती डूंटते हैं इंसानों द्वारा बनाए गई मशीनों के सोरसर आब इसे परिशान लोग नेचर के करीम होने के लिए जंगलों में जाते हैं लेकिन क्या आप सोच सकते हैं कि कोई बहुत ज्यादा शान्ती होने पर भी परिशान हो सकता है जहाँ पर किसी भी चीज की ना तो आवाज आ रही हो, ना हवा की और ना ही किसी और चीज की बहाँ आपको उक्सिजन तो मिलेगा लेकिन आप उस हसीम शांती को बरदाश नहीं कर पाएंगे दुनिया की यह जगा शबसे सांथ है जो किसी जंगल पहाड और अंत्रिक्ष में नहीं है बलकि यह एक कमरा है जी हाँ चोक यह मत यह एक कमरा है जो है इतनी शांती है कि इनसान यहाँ पर 45 मिनट से ज़्यादा रह ही नहीं सकता है बहुत से लोगों ने इस कमरे में रुकने की कोशिश की लेकिन वे बहाँ 45 मिनट से जादा नहीं रुक बाए क्योंकि यहां इतनी शान्ती है कि अगर कोई यहां जादा देर रुका तो बहुत पागल हो सकता है इस कमरे का नम एनिको एक चैंबर है जिसको अमेरिका के वशिंग्टन में मैक्रोसोफ्ट के हैटकॉर्टर्स में बनाया गया है इस कमरे को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि बाहर की आवाज इस कमरे में बिलकुल नहीं आती है अगर इस कमरे में ताली बजाई जाए तो आपको उसकी काफी तेज आवास सुनाई देगी जब भी कोई इंसान इस कमरे में प्रवेश करता है तब रहे तुरंत एक अजीब और अनोगी संसरी महसूस करता है जिसे बताये नहीं जा सकता जैसे कई लोगों के कान बजने लगते हैं वो बहरापन महसूस करते हैं वैसा ही इस कमरे में एंट्री करने के बाद महसूस होता है ज़्यादा शान्ती के लिए कमरे को प्याज जैसी सरनेश्चनल की तरह डिजाइन किया गया है यह नॉर्मल कमरों से काफी अलग है इस रून को कॉंक्रीट और डिस्टिल की छे पड़तों से बनाए गया है जहां हर एक परत एक फीट मोटी है इस कमरे को बनाने में साड़े दस करोन की लागत का खर्चा आया था इस कमरे में आज तक रुकने का मैकसिमम रिकोर्ड टाइम 45 मिनट है इसलिए दुनिया की सबसे सांत जगह होने की बज़े से इसे गनीज बुक और वर्ड रिकोर्ड में सामिल किया गया है तो दोस्तों क्या आपने पहले दुनिया की सबसे सांथ जगर के बारे में सुना था कॉमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें साथ ही अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबस्क्राइब करना न भूले अपना कीमती समय हमें देने के लिए आपका धन्यवाद